दोस्तों, इस साल चुनाव ही चुनाव होने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है। नौ राज्यों के विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और तीन राज्यों के चुनावों को लेकर चुनाव आयोग ने घोषणा कर दी है, जिनमें त्रिपुरा है, मेघालय है और नागालैंड है। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने जो तारीख चुनावों की घोषित किए हैं, उसके बाद किस तरीके से त्रिपुरा में हिंसा देखने को मिल रही है, त्रिपुरा में किस तरीके से जो है हिंसा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, वो आपको बता दें। बड़ी जानकारी, क्योंकि चुनाव जब जब आते हैं तब तब कहीं ना कहीं से हिंसा और दुर्घटनाओं की खबर जो है वो सामने निकल कर आ जाता है। आप देखिए ना, चुनावों की तारीख जैसे ही चुनाव आयोग ने घोषणा किया, आपको भी हमने वो खबर बताई कि त्रिपुरा में 16 तारीख को, मेघालय और नागालैंड में सत्तर सत्ताईस फरवरी को वोटिंग होने वाला है, जिसको लेकर चुनाव आयोग ने घोषणा कर दिया। लेकिन अब उसी त्रिपुरा की बात करें जहां पर कई सालों से हिंसा की खबरें निकलकर सामने आ रही है, तो इसी को लेकर अब एक खबर सामने आ रही है कि त्रिपुरा में जो है हिंसा शुरू हो गया है चुनाव से पहले। चुनाव आयोग ने डीजीपी से इस पूरे हिंसा को लेकर रिपोर्ट तक मांग ली है, क्योंकि त्रिपुरा एक छोटा सा राज्य है दोस्तों, और इस राज्य में ऑलमोस्ट आए दिन इस तरीके की वारदात, इस तरीके की खबरें निकलकर सामने आती है कि वहां पर हिंसा हो रहा है, दो गुटों में झड़प, कभी हिंदू मुसलमान तो कभी आपस में ही वहां के लोग जो है मारपीट करते रहते हैं। हिंसा का जो खबर है वो निकलकर सामने आता है। पिछले साल तो आपने कई ऐसी घटनाएं देखी जहां पर पुलिस वालों पर भी हमला हुआ, लेकिन ये वाला जो हिंसा हुआ है चुनाव से पहले, ठीक यानी कि चुनाव आयोग की जो डेट है उससे पहले यहाँ पर हिंसा को लेकर चुनाव आयोग जो है वो डीजीपी से रिपोर्ट तलब कर रहा है। तो पूरी जानकारी क्या है, जरा मैं आपको सत्य हिंदी की इस खबर में लिखी जानकारी बता दूं कि सत्य हिंदी क्या लिख रहा है इस खबर को लेकर। सत्य हिंदी लिखता है कि त्रिपुरा में अगले महीने होने वाले चुनाव से पहले हिंसा की खबरें वहां से आने लगी है। चुनाव आयोग ने चुनावों की घोषणा करते हुए कहा था कि चुनाव के दौरान किसी प्रकार की हिंसा ना हो, इसके लिए सभी जरूरी कदम उठाए जाएंगे। लेकिन घोषणा के चंद दिन बाद ही यहाँ पर हिंसा देखने को मिल रहा है, यहाँ पर हिंसा शुरू हो गई। ऐसे में चुनाव आयोग के हिंसा मुक्त चुनाव कराने के दावे पर शक जो है वो लोगों को होने लगा है, क्योंकि जिस जोर से चुनाव आयोग कह रहे थे कि यहाँ पर हिंसा नहीं होना चाहिए, हिंसा मुक्त जो है वो चुनाव होगा, लेकिन चुनाव आयोग के अनाउंसमेंट के ठीक दो दिन बाद वहां से हिंसा की खबरें निकलकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि हालिया मामला धलाई जिले में हुई हिंसा का है, जहां पर त्रिपुरा के शाही वंशज प्रद्योत किशोर माणिक्य देववर्मा की पार्टी के एक कार्यकर्ता के साथ मारपीट की गई और पश्चिमी अगरतला के मजलिसपुर विधानसभा में गुरुवार दोपहर को जो है हिंसा हुई और अब तक 32 लोगों के घायल होने की खबर निकलकर सामने आ रही है, जिसमें कांग्रेस के प्रभारी अजय कुमार प्रमुख हैं। राजनगर विधानसभा के बरपथार क्षेत्र में इस तरह की हिंसा की खबरें भी निकलकर सामने आई है कि यहाँ पर भी हिंसा देखने को मिला है। यहाँ हुई हिंसा में अब तक सीपीएम के पाँच कार्यकर्ता जो है वो घायल हो गए हैं, उनकी खबरें आ रही है। ये सभी कार्यकर्ता पार्टी की एक रैली से घर वापस लौट रहे थे, लेकिन अचानक रास्ते में हिंसा शुरू हो गया। सिपाही जाला जिले के विशालगढ़ से सीपीएम समर्थक नट्टू चंद्र देवनाथ के घर में भी कथित तौर पर आग लगा दी गई। आगजनी के समय नट्टू अपने परिवार के साथ सो रहे थे। समय रहते नट्टू को बचा लिया गया। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विनय किशोर देववर्मा ने बताया है कि टीआईपीआरएम मोथा के मारे गए कार्यकर्ता प्राणजीत ना नामशूद्र और उसके एक दोस्त ने बामचेरा इलाके में अज्ञात लोगों ने रोककर उन पर हमला किया। वहीं गुरुवार को हिंसा में अब तक चार संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन अभी तक उनकी राजनीतिक दल के साथ संबंधों की पुष्टि नहीं हो पाई है। टिपरा मोथा के प्रमुख देव वर्मा ने ट्विटर पर अपने समर्थकों से ये अपील कर दिया है दोस्तों कि वो इस हिंसा पर जवाबी प्रतिक्रिया ना दे और ना ही किसी प्रकार की जवाबी कार्रवाई में उलझे। मैं व्यक्तिगत रूप से पता लगा रहा हूं कि क्या हुआ है। इस पूरे मामले की जानकारी जो है ट्विटर पर साझा किया है और अपने कार्यकर्ताओं को हिंसा, हिंसात्मक रुख जो है वो अख्तियार करने को नहीं कहा है। मुख्य चुनाव आयुक्त किरण गित्ते ने बताया है कि सभी हिंसाओं में शामिल लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया गया है। पता लगाने की कोशिश की जा रही कि इस तरीके की हिंसा के पीछे जो है कौन लोग जिम्मेदार हैं। वोटरों को भरोसा दिलाने के लिए पूरे राज्य में केंद्रीय पुलिस बलों की तैनातगी की जा रही है। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने गुरुवार को त्रिपुरा के पुलिस अधीक्षक, महानिदेशक और मुख्य सचिव को बुधवार को भाजपा और कांग्रेस कार्यकर्ताओं के बीच हुई झड़प को लेकर रिपोर्ट भी मांग ली है। राज्य में मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने एक ट्वीट करते हुए कहा कि चुनाव आयोग ने पश्चिम त्रिपुरा जिले के जर्निया उप संभागा में हुई घटना के जांच के आदेश दे दिए हैं और इस मसले पर डीजीपी और मुख्य सचिव से शुक्रवार दोपहर तीन बजे तक रिपोर्ट मांग की गई है कि आप इस पर पूरी जो है आज की तारीख में रिपोर्ट तलब कीजिए। इसके बारे में हालांकि जब तक मैं खबर बना रही हूं दोस्तों, कोई जानकारी नहीं सामने आई है कि क्या रिपोर्ट तलब की गई है। घटना में घायल हुए लोगों में त्रिपुरा कांग्रेस के प्रभारी अजय कुमार ने गुरुवार को चुनाव आयोग से संबंधित सुरक्षा कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की थी और एक ट्वीट करते हुए आरोप लगाया कि विपक्षी नेताओं पर उनके सामने हमला किया गया। त्रिपुरा में हुई हालिया हिंसा में अलग-अलग दलों के नेताओं और कार्यकर्ता घायल हुए, लेकिन बीजेपी की तरफ से अब तक इस पर कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। वर्तमान में यहाँ बीजेपी की सरकार है जो 2018 के विधानसभा चुनावों में सीपीएम को हराकर इन्होंने सरकार बनाई थी। बीजेपी उत्तर पूर्व की अपनी इकलौती सरकार को हर हाल में बरकरार रखने की पूरी कोशिश में जुगत में लगी हुई है। ऐसे में माना जा रहा है कि जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आता जाएगा, इस तरह की हिंसक घटनाओं में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, क्योंकि त्रिपुरा में अक्सर जो है हिंसा की खबरें निकलकर सामने आ रही है। आपको बता दें दोस्तों कि त्रिपुरा में जो है नॉर्थ ईस्ट वाला जो इलाका है, राज्य है, वहाँ पर बीजेपी अपना पूरा दमखम लगा रही है, पूरा जोर लगा रही है कि वहाँ पर उनकी सरकार जो है वो बनी रहे। और आपने देखा होगा प्रधानमंत्री मोदी का रैली सभा को संबोधित करना और नॉर्थ ईस्ट के लोगों को सौगात देना, ये उनकी रैलियों में शुमार है। इससे पहले भी त्रिपुरा का गेटअप जो है वो धारण करके प्रधानमंत्री की रैली आयोजित की गई थी और वहाँ पर उन्होंने खूब ज़ोरों शोरों से अपनी पार्टी का प्रचार किया था। तो ऐसे में नरेंद्र मोदी जी हों या गृह मंत्री अमित शाह हों, ये तमाम बीजेपी के जो बड़े-बड़े नेता हैं त्रिपुरा में जाकर चुनावी सभाओं को, चुनावी का, कार्यक्रम को जो है संबोधित करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अब तो चुनाव यहाँ पर शुरू होने की जो तारीख है चुनाव आयोग ने घोषणा कर ही दी है, लेकिन उससे पहले इस तरीके का हिंसा जो है वो वहाँ के जो आम सिविलियंस है, वहाँ के जो नागरिक हैं, उनके लिए डर जैसा खबर मालूम होता है। क्योंकि अगर आपके राज्य में हिंसा होती है तो जाहिर सी बात है दोस्तों, लोगों के बीच डर भय तो होगा ही कि आप जो है चुनाव में लोग रुचि लेंगे या नहीं लेंगे। ये तो आप अच्छे से जान ही सकते हैं कि जब जब हिंसा होता है तो लोग जो है वहाँ पर चुनाव कहीं पर भी, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो या साउथ हो या ईस्ट हो, वेस्ट हो, जहाँ पर भी अगर इस तरीके से हिंसात्मक घटनाएं होती है तो चुनावी प्रक्रियाओं में जो है नतीजे जो हैं वो बिल्कुल उलट देखने को मिलता है, क्योंकि जनता का रुझान जो है वो सीधे तौर पर नकार दिया जाता है और वो घरों से नहीं निकलते, अपने घरों में ही कैद हो जाते हैं। हालांकि चुनाव आयोग ने जब इस पूरे मामले की जो डेट अनाउंस कर रहे थे कि तीन राज्यों में नॉर्थ ईस्ट में चुनाव होने वाला है, तब उन्होंने आश्वासन दिया था कि हिंसा मुक्त जो है यहाँ पर चुनाव कराया जाएगा। लेकिन चुनाव की तारीख जैसे ही नज़दीक आने को है, उससे पहले त्रिपुरा में हिंसा देखने को मिल रहा है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।